नमस्कार दोस्तों, अब आपको यहाँ पे प्रॉब्लम हो रहा होगा सर अब पूरी तरीके से हमारा थ्योरी एग्ज़ाम हो गया है, लेकिन अब practical एग्ज़ाम हम किस तरीके से और कैसे देंगे, कब उसका आएगा एडमिट कार्ड और क्या किस तरीके से क्वेश्चन आएगा, क्या उसके important question हो सकते हैं या किस पे आर फोर के लिए क्या देना है और आर फाइव के लिए क्या देना है। जी हाँ, बहुत ही सही वीडियो पे आप यहाँ पे आए हो। मैं आपको सारा का सारा डिटेल आपको बहुत अच्छे से दूंगा। अगर किसी प्रकार के आपको डाउट होता है तो आप मुझे कॉल भी कर सकते हो, मैं आपको सारी जानकारी फ्री ऑफ कॉस्ट दूंगा। मैं यहाँ पे सारे सेपरेट इंडिविजुअल वीडियो में बनाऊंगा कि practical में क्या-क्या पूछे जाएंगे, कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे और कैसे आपको करने हैं। M one, M two, M three, M four सारी चीज़ के लिए आपको यहाँ पे मैं सेपरेट प्रैक्टिस कराऊंगा। इसमें आपको कोई भी चार्जेस नहीं देने, ये एब्सोल्युटली आपका फ्री रहेगा। सारा का सारा क्लासेस जो आपका रहेगा फ्री रहेगा, जो कि आपको पूरी तरीके से आपको क्वेश्चन के साथ आंसर भी मिलेगा। आपको पीडीएफ की अगर आवश्यकता रहेगी पीडीएफ भी आप मुझसे ले सकते हो, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट में, ठीक है। important question भी मैं आपको दूंगा और कंप्लीट गाइड भी दूंगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आशीष, आज आपको मैं पूरा practical के बारे में डिस्कशन करूंगा। तो practical के लिए आपको बहुत अच्छे से पता होगा, आपने अगर अप्लाई किया होगा, मान लीजिए एम वन का हो गया, ठीक है ना, एम वन हो गया, एम टू हो गया और एम थ्री हो गया और इसके बाद एम फोर आ जाएगा, ठीक है ना। अगर यहाँ पे ये सारे आपके दो पास हैं और दो अपेयरिंग हैं तो ही आप practical के लिए क्या एलिजिबल रहोगे, या तो आपके सारे के सारे अपेयरिंग हो तो भी आप practical देने के एलिजिबल रहोगे, या सारे के सारे आपके पास होने चाहिए तो भी आप इस practical के लिए क्या एलिजिबल रहोगे, ठीक है। अब बात आती है एडमिट कार्ड की, तो आपको पत, ये बहुत अच्छे से पता होगा, इसका एडमिट कार्ड जो रहेगा वो सेपरेटली आएगा, इंडिविजुअल सबको मिलेगा, जो कि 20 तारीख तक हो सकता है कि आपके student dot nielit dot G O V पे आपका पूरी तरीके से अपलोड हो जाएगा। अपलोड की अगर जानकारी आपको नहीं मिल पाती तो आप हमारे माध्यम से जुड़ सकते हो, हमारे यूट्यूब चैनल और हमारे व्हाट्सअप के जरिए जुड़ लो, आपको सारा का सारा इन्फॉर्मेशन फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता रहेगा। आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हो, जो कि आपको फ्री ऑफ कॉस्ट कोई भी चार्जेस नहीं देने होंगे। तो आपका ये देखिए डेट शीट यहाँ पे अवेलेबल है, जो कि आपका 9 से लेके 12 तक सारा का सारा एग्ज़ाम आपने दिया है, जो कि थ्योरी था। अब यहाँ पे practical एग्ज़ाम आप दोगे, जो कि आर फोर के लिए भी रहेगा और आर फाइव के लिए आपका क्या रहेगा, 30 से और 31 के बीच में आपका एग्ज़ाम होगा। और इन सब के लिए सेपरेट एडमिट कार्ड आपको प्रोवाइड किया जाएगा। कहाँ पे सेंटर ये होगा ये आपको उसी एडमिट कार्ड में बताया जाएगा। आपको ये भी बताया जाएगा जो कि इसका भी सेंटर जाता है पर्टिकुलर अलग-अलग जगह पे, वहाँ पे भी आपको मीन सारे सिस्टम पे आपको प्रैक्टिकली करके दिखाने होंगे, जो कि क्वेश्चन मार्क आपके मीन्स क्वेश्चन भी आपसे पूछे जाएंगे। जो क्वेश्चन आपका रहेगा ये क्या हंड्रेड मार्क्स का ही होगा, जिसमें से आपको क्या यहाँ पे आपको यहाँ पे क्या एट्टी मार्क्स का यहाँ पे practical पूछेगा और ट्वेंटी मार्क्स का यहाँ पे क्या वाइवा पूछेगा, ठीक है ना।
वाइवा यहाँ पे रहेगा। अब वाइवा आप कहेंगे सर इसमें प्रोजेक्ट भी जमा करना, तो प्रोजेक्ट और practical से यहाँ पे कोई लेना देना नहीं है। आपको practical अलग हो गया, प्रोजेक्ट अलग हो गया, ठीक है ना। यहाँ पे ये मत सोच लेना कि आपके क्या यहाँ पे practical के साथ प्रोजेक्ट ले जाना कंपलसरी है, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है ना। अफवाहों से सावधान रहिएगा। अलग अलग देखिए ढेर सारे आपको यूट्यूब चैनल मिल जाएंगे, लेकिन गलत न्यूज़ देते हैं। ऐसा मैं यही समझता हूँ कि ऐसा न्यूज़ क्यों देते हैं सब लोगों को, लेकिन ऐसा देना नहीं चाहिए। तो आप जो अफवाहें हैं उनसे सावधान रहें और प्रॉपर तरीके से सही जानकारी आप ले सकते हैं। ये सारी जानकारी जितनी भी मैं बता रहा हूँ आपको student dot nielit dot G O V dot in पे आपको अच्छे से आसानी से मिल जाएगा इजी वे में, ठीक है ना। उसका लिंक भी आप कहेंगे तो मैं उसको उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से जाके आप देखना चाहें तो देख सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अब इसके बाद यहाँ पे आपका जो 80 मार्क्स का ये पूछेगा, ये एम वन से पूछेगा, ठीक है, और एम टू से भी पूछेगा और एम थ्री से भी पूछेगा, ठीक है ना, और एम फोर से भी पूछेगा। अब बात ये आती है आर फोर वाले क्या पढ़ेंगे और आर फाइव वाले क्या पढ़ेंगे, ठीक है ना। आर फोर वाले और आर फाइव वाले क्या क्या पढ़ेंगे। आपको पता होगा कि आर फोर वाले जो पढ़ेंगे यहाँ पे अपने पुराने मॉडल्स और आर फाइव वाले जो अपने पुराने मॉडल्स, मतलब यहाँ पे जो आपका रहेगा इंटरनेट, यहाँ पे सबसे पहला मॉडल जो उनका रहेगा वही रहेगा। मीन्स आपका पूरा पूरा जो रहेगा नया सिलेबस और पुराने सिलेबस, मतलब अगर वहाँ पे आपका क्वेश्चन का जो पैटर्न पूछा जाएगा वो आपका आर फोर आर फाइव दोनों एक ही में रहेगा, लेकिन आपको जो करना होगा अगर आर फोर का फिल किए रहोगे तो आपको आर फोर का practical करना होगा, और आर फाइव अगर आप एग्ज़ाम दिए हो तो आर फाइव का practical आपको करना होगा। और जो आपके मार्क्स पूछे जाएंगे एम वन में ट्वेंटी मार्क्स यहाँ पे पूछा जाएगा, मीन्स ट्वेंटी फाइव मार्क्स का। एम टू में भी आपका ट्वेंटी फाइव मार्क्स का पूछा जा सकता है, ठीक है ना। अच्छा, और इसके बाद यहाँ पे एम थ्री और एम फोर, ठीक है ना, ये दोनों आपका कंबाइन हो सकता है। जो कि आपका क्वेश्चन यहाँ पे पूछेगा वो आपका यहाँ पे देखिए क्या पूछ सकता है, थर्टी मार्क्स का, ठीक है ना। तो जो कि आपका ये हो जाएगा देखिए फिफ्टी मार्क्स और ये क्या फिफ्टी प्लस थर्टी मतलब क्या आपका एटी मार्क्स, ठीक है ना। अस्सी मार्क्स का ये हो जाएगा प्लस ट्वेंटी मार्क्स का वाइवा, जो कि आपको मिला के क्या हो जाएगा हंड्रेड मार्क्स का आपका होगा। अब इसमें से आपका फिफ्टी प्लस अगर यहाँ पे क्या मार्क्स पाते हो तो आपका रिजल्ट क्या होगा, पास होगा, अदरवाइज क्या होगा, आपका रिजल्ट फेल हो जाएगा, ठीक है। तो बहुत अच्छे से ध्यान से इसमें आप देखिएगा, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा। उम्मीद करते हैं इतनी सारी जानकारी आपको प्रॉपर तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखिए एडमिट कार्ड के लिए आप यहाँ पे प्रॉपर तरीके से अपने इस website पे आके मीन्स student dot nielit dot G O V पे आके यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। आपके इस प्रोफाइल पे यहाँ पे शो भी करेगा, या अगर यहाँ पे नहीं शो करता मीन्स कोविड की वजह से, जैसे आपको पता होगा डायरेक्टली यहाँ पे नहीं शो किया था, तो आप यहाँ डाउनलोड एडमिट कार्ड पे भी जाके आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। इसके बाद यहाँ पे देखिए आपका ये डाउनलोड एडमिट कार्ड है, यहाँ पे भी आप जाके अपना एडमिट कार्ड चेक कर सकते हो। यहाँ से भी आप डाउनलोड कर लोगे। अगर वहाँ से नहीं दिखा तो यहाँ से आपको दिख जाएगा, जो कि 20 तारीख तक आपको यहाँ पे उम्मीद है कि अपलोड हो जाएगा। जैसा भी होगा मैं आपको अपडेट करता रहूँगा। इसके लिए आपको हमारे चैनल से जुड़ना होगा सब्सक्राइब बटन दबा के, और नोटिफिकेशन ऑल पे आप क्लिक कर देंगे तो आपको सारी जानकारी मिलती रहेगी। अगर आपको आवश्यकता ऐसा लगता है कि मुझे जानकारी मिलनी चाहिए तो आप कर सकते हो, ठीक है, अदरवाइज़ कोई ज़रूरी नहीं है। इसके बाद आइए समझते हैं हमारा क्वेश्चन किस तरीके से और कैसा पूछेगा। तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन कुछ आपका इस तरीके से यहाँ पे पूछेगा। जैसे सबसे पहला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे पूछ सकता है जो कि 25 मार्क्स का आपका यहाँ पे होगा। जैसे कि आपके देखिए यहाँ पे पूछ दिया कि आपको ये सेटिंग करनी है, जैसे कि आपका डिस्प्ले पॉइंटर टेल मीन्स अपने जो पॉइंटर हमारा दिख रहा है माउस का ना, इसको चेंज करना है। इसके बाद यहाँ से आपको देखिए चेंज द माउस अनदर, मतलब एक पॉइंटर से दूसरे पॉइंटर में चेंज करने के बाद उसको नॉर्मल भी करना है, ठीक है ना। फिर इसके बाद यहाँ पे देखिए एडवांस यहाँ पे टू मंथ यहाँ पे क्या अपने डेट एंड टाइम को वहाँ पे एडवांस लेके जाना है, ठीक है। अब फिर इसके बाद यहाँ पे क्या, यहाँ पे reset the system date time, जो डेट एंड टाइम आपके सिस्टम का रहेगा उसको पुनः रीसेट करना है, ठीक है। और अगला देखिए क्वेश्चन एक और है आपका, set the system time late two hour forty minute. तो ऐसे क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। तो देखिए ये कैसे होंगे, कहाँ से कैसे किए जाएंगे, आइए मैं यहाँ पे करता हूँ। देखिए सबसे पहला मैं यहाँ पे बताता हूँ आपको कि डिस्प्ले पॉइंटर टेल, मतलब अगर यहाँ पे क्या डिस्प्ले करना है पॉइंटर टेल जो आपका ये दिख रहा है, मतलब जो मैं माउस, हमारा माउस का पॉइंटर है, ये डिस्प्ले करना चाहिए प्रॉपर तरीके से, ठीक है। तो ये तो डिस्प्ले कर ही रहा है। अब यहाँ पे चेंज दिस पॉइंटर को क्या नॉर्मल करना है और चेंज भी करना है अनदर फॉर्म में, तो कहाँ से चेंज होगा, आपको तुरंत जाना होगा कंट्रोल पैनल में, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप देखिए कैसे कंट्रोल पैनल में जाएंगे, आपको मैं यहाँ पे बता दूँ सर्च बॉक्स के जरिए आप कंट्रोल पैनल में जा सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आप सर्च बटन यहाँ पे प्रेस करेंगे और यहाँ पे कंट्रोल पैनल के जरिए भी आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए सर्च बॉक्स यहाँ पे दिया हुआ है, आप यहाँ पे क्या लिखेंगे कंट्रोल पैनल, ठीक है। अगर यहाँ पे टेन पे होता है तो, अदरवाइज अगर सेवन पे होता है तो भी आप वहाँ पे क्या बहुत अच्छे से जान लोगे, ऊपर ही आपको मिलेगा कंट्रोल पैनल। यहाँ पे जाने के बाद आप माउस की प्रॉपर्टी पे जाओगे, देखो माउस की प्रॉपर्टी आपको ये दिखा, ठीक है ना। अच्छा, इस माउस के प्रॉपर्टी पे जाने के बाद इस पर क्लिक करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे तो ये चीज़ें देखिए जैसे क्लिक करेंगे तो आपका ये पूरा पूरा यहाँ पे आ गया। तो यहाँ से आपके माउस का जितनी भी प्रॉपर्टी रहेगा इसको आप अलग-अलग यहाँ से क्या चेंजिंग कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग, ठीक है ना। पॉइंटर का ऑप्शन यहाँ पे आपको दिख जाएगा, जो कि आप इसकी स्पीड वगैरह बढ़ा घटा सकते हो। डिस्प्ले चेंज करने, इसमें देखिए कोई भी ऑप्शन पूछ सकता है, ऐसा ज़रूरी नहीं कि यही ऑप्शन ही पूछेगा, ठीक है ना। तो ये चीज़ें मैं आपको बताऊँ। यहाँ पे देखिए पॉइंटर के टाइप यहाँ पे मीन्स अलग-अलग पॉइंटर के टाइप यहाँ पे दिए गए हैं, ठीक है ना। तो जैसे यहाँ पे देखिए आपके ब्राउज में जाओगे, ढेर सारे आपको यहाँ पे देखिए पॉइंटर मिल जाएंगे। जो भी पॉइंटर की आपको ज़रूरत पड़ेगा उसको आप लेके यहाँ से अप्लाई कर सकते हो। देखो ये आपको उस पॉइंटर में आपका चेंज हो जाएगा, ठीक है। देख रहे हो आपका ये सर्कल में चेंज। अब इसको डिफ़ॉल्ट करना है, यहाँ पे इस पर आप क्लिक कर दोगे आपका डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, मीन्स नॉर्मल आपका क्या डिफ़ॉल्ट के जैसा आपका यहाँ पे शो करने लगेगा। देखिए डिफ़ॉल्ट आपका हो गया, तो ये आपका माउस का पॉइंटर है कुछ ऐसा, ठीक है। अच्छा, इसके बाद देखिए इसी में और क्वेश्चन आपका क्या है कि आपका डेट एंड टाइम को चेंज करना है। ये भी कहाँ मिलेगा, आपके कंट्रोल पैनल में मिलेगा।
तो ये सारी चीज़ें देखिए आपको बहुत अच्छे से पता होगा। यहाँ कहाँ पे मिलेगा, देखिए कंट्रोल पैनल पे आप तुरंत चले जाएंगे और वहाँ से आपको ये चीज़ें देखने के लिए मिल जाएगा। कंट्रोल पैनल में जाएंगे, यहाँ पे देखिए डेट एंड टाइम का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलेगा, जो कि ये रहा। इस पे जाएंगे, क्लिक करेंगे तो आपका देखिए डेट एंड टाइम यहाँ से आ गया। आप जो भी टाइम दिया है एडवांस का या लो का, वो टाइमिंग आप यहाँ से प्रॉपर तरीके से चेंज कर सकते हो। अब यहाँ पे देखिए इसको फास्ट करना है या स्लो करना है, यहाँ पे टाइमिंग भी चेंज कर सकते हो, डेट एंड भी चेंज कर सकते हो, जैसे भी आपको ज़रूरत पड़े वैसा, मीन्स जैसा क्वेश्चन आपसे पूछा जाए ना, बस उतना ही आपको यहाँ पे चेंज करना है, ज़्यादा कुछ और नहीं करना। अच्छा, इसके बाद देखिए और क्या यहाँ पे ये दोनों हो गया। अब इसके बाद यहाँ पे अगर एक्सेल से पूछेगा तो एक्सेल में देखिए क्या पूछ रहा है, यहाँ पे एम एस एक्सेल में एक आपका क्या ग्रेड नाम का क्या एक बनाना है आपको फाइल, ठीक है। अब ये काम देखिए आपके पूछ सकता है, अगर आप आर फाइव से हो गए बिलोंग करते हैं तो ये चीज़ें आपको लिब्रे ऑफिस में करना होगा जो कैल्क का होगा। अब कैल्क में आपको देखिए बहुत अच्छे से पढ़ाया गया कि किस तरीके से आप सारा काम ये करोगे, तो बस उतना ही इंस्ट्रक्शन आपको यहाँ पे फॉलो करना है। जैसे कि आपको देखिए यहाँ पे क्या draw boundary around the worksheet, worksheet के क्या बाउंड्री देना है, मतलब क्या बाउंड्री कैसा होना चाहिए, मीन्स आप यहाँ पे क्या कर सकते हो बाउंड्री देना, जो भी कुछ डेटा लिखोगे उसकी बाउंड्री देना। अच्छा एक चीज़ और यहाँ पे change the font size and heading 14 point, और यहाँ पे अंडरलाइन भी करना है और हाइड भी करना है सी कॉलम। तो यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे क्या करना, विंडो प्लस आर यूज़ करके आप क्या करेंगे, यहाँ पे एक्सेल ओपन कर लेंगे, ठीक है। अब एक्सेल यहाँ से ओपन कर लेंगे, देखिए यहाँ से आपको जो जो बोल रहा है वो आप कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखिए क्या बोला है पहला क्वेश्चन, यहाँ पे देखिए मैं थोड़ा सा इसको नीचे करता हूँ तो आपको ये देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है ना। अच्छा इसके बाद यहाँ पे क्या बोला, इस फाइल को आपको सेव करना है, किस नाम सेव करना है, डॉट यहाँ पे क्या ग्रेड डॉट एक्सएलएस। तो इसको मैं जैसे ही सेव करूँगा देखिए मुझसे नाम पूछेगा, तो ये तो बहुत अच्छे से पता है कि क्योंकि आप पेपर दे चुके थे इतना तो आपको आता ही होगा, ठीक है ना, ठीक है ना। अब यहाँ पे एक्सएलएस डिफ़ॉल्ट एक्सएलएस के नाम से सेव तो होता ही, आपको बहुत अच्छे से ही पता है। अच्छा फिर इसके बाद यहाँ पे देखिए क्या करना है, एक बॉर्डर बनाना है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए फॉन्ट साइज़ क्या 14 पॉइंट में लेना है और अंडरलाइन भी करना है और सी को हाइड करना। हाइड करना बहुत अच्छे से पता है, ये सी वाला है ना, इसी को राइट क्लिक करके यहाँ से क्या कर देंगे आप, हाइड कर देंगे। देखिए यहाँ पे क्या है, हाइड, हाइड हो गया, ठीक है ना। अच्छा इसकी साइज़ वगैरह भी देखिए यहाँ से आप इसकी साइज़ वगैरह पॉइंट वगैरह क्या 14 ले लेना है, ठीक है, पॉइंट फोर्टीन ले लिया। अब इसके बाद यहाँ पे क्या अंडरलाइन लेना, तो अंडरलाइन भी आपको पता है यहाँ से आप अंडरलाइन ले सकते हो, ठीक है ना। बस यही काम आपको क्या कहाँ पे करना है भाई, कैल्क में भी यही काम ही करना है और कुछ करना नहीं है। इसके बाद देखिए यहाँ पे क्या करना है, अच्छा देखिए कैल्क का भी एक बार मैं ओपन करके आपको दिखा दूँ, आपको समस्या तो नहीं होना चाहिए ना, मेरा उद्देश्य यही है कि आपको समस्या बिल्कुल नहीं होना चाहिए। तो देखिए ये मैंने कैल्क यहाँ से ओपन कर लिया, ठीक है। इस कैल्क में जो चीज़ मैंने यहाँ पे जैसे सी को मैंने बोला देखिए इसी पर राइट क्लिक करके आप इसको भी यहाँ से क्या कर दीजिए भाई, हाइड कर दीजिए, ठीक है ना। ये देखिए हाइड सेम वही ऑप्शन है, कुछ नया नहीं है, ठीक है ना। आप नया बिल्कुल नहीं समझना, ठीक है ना, बस वही जो आप पुराना पढ़ते आए वही चीज़ रहेगा। अब यहाँ पे देखिए क्या, अब यहाँ आप साइज़ बोल रहे हैं, यहाँ पे क्या आप फोर्टीन कर सकते हो, ठीक है। जो भी आपको चाहिए यहाँ से आप कर लेना। आपको ये practical में कराएँ, अगर आप ये चीज़ें नहीं पढ़े हो तो इसका देखिए प्ले आपको बहुत अच्छे से लिब्रे ऑफिस का मिल जाएगा, आप वहाँ से जाके प्रॉपर तरीके से देख सकते हो, ठीक है ना। आपको अगर ऑफिस पैकेज आता है तो लिब्रे ऑफिस आ जाएगा, लिब्रे ऑफिस आता है तो ऑफिस पैकेज बहुत अच्छे से आ जाएगा, ठीक है। अच्छा यहाँ पे देखिए इंक्रीज करना है क्या उसका कॉलम, और यहाँ पे कितना ए टू फिफ्टीन है, मतलब एक से लेके यहाँ पे क्या पंद्रह करेक्टर तक आपको यहाँ पे क्या बढ़ाना है। अब विड्थ बढ़ाने के लिए आपको बहुत अच्छे से पता है कि यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे कैल्क या ये खोल लिया तो यहाँ पे सिलेक्शन मैं कर लूँगा भाई, जितना सिलेक्शन मुझे करना है यहाँ से मैं इसकी साइज़ बढ़ा दूँगा, तो ये भी आपको बहुत अच्छे से ही पता होगा कि ठीक है ना। जैसे यहाँ पे देखिए मैं इतने को सिलेक्शन किया, जो भी आपका आएगा पंद्रह तक, पंद्रह तक मैंने सिलेक्शन करके यहाँ पे इंसर्ट, यहाँ पे फॉर्मेट पे जाके देखिए यहाँ पे विड्थ की साइज़ जो भी दिए रहोगे, यहाँ पे मान लो मैं कह रहा हूँ पंद्रह हो जाए या पच्चीस हो जाए, साइज़ बढ़ गया हमारा, बस और कुछ तो करना है नहीं ना यहाँ पे। और यहाँ पे देखिए आपका यहाँ पे क्या राइट अलाइन टू वैल्यू, तो यहाँ पे क्या अलाइनमेंट, यहाँ पे बी सी और एफ का यहाँ पे जो अलाइनमेंट हो क्या होना चाहिए आपका, क्या होना चाहिए राइट साइड का होना चाहिए। तो कैसे ये हो गया देखिए मैं यहाँ पे अगर बता दिया बी सी, ठीक है ना, बी सी और एफ का, तो आप इसको सिलेक्शन करके अलाइनमेंट यहाँ पे क्या देखो अलाइनमेंट जो दिया है भाई, लेफ्ट करना है राइट करना है जैसा भी करना है आप यहाँ से कर लो भाई। तो जो भी कुछ लिखोगे ना ये आपको देख रहे हो किस साइड से, राइट साइड से लिखेगा, ठीक है। अब यहाँ पे सी भी ले लो और इसके बाद एफ भी लेना है, एफ भी ले लो भाई, यहाँ पे राइट साइड ले लो, ये भी आप यहाँ से क्या ले लो राइट साइड यहाँ पे क्लिक कर दो, तो जो भी क्लिक कर दो अपने आप वो हो जाएगा, एक बार क्लिक कर दोगे हो जाएगा सिलेक्शन, ठीक है। या अगर ये पूरा चाहिए तो यहाँ से पूरा सिलेक्शन कर सकते हो, ठीक है, ये भी पूरा चाहिए तो यहाँ से पूरा सिलेक्शन कर सकते हो, तो आपका क्या हो जाएगा ये राइट साइड का पूरा पूरा शो हो जाएगा, ठीक है ना। अच्छा फिर इसके बाद यहाँ पे राइट लेफ्ट आपका दोनों हो गया। अच्छा फिर इसके बाद जैसा आप चाहते देखिए एक और यहाँ पे अगर आर फोर से आप बिलोंग करते हो, ठीक है ना, आर फोर से अगर आप यहाँ से बिलोंग करते हो तो आपको इसमें एम एस एक्सेस पढ़ाया गया होगा, एम एस एक्सेस पढ़ाया गया होगा, तो ऐसा क्वेश्चन उसमें आपका पूछ सकता है कि जो कि आपका इसमें रहेगा, ठीक है। तो ये आर फोर वाले आप बहुत अच्छे से इस क्वेश्चन को अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा जिससे आपको समस्या ना हो। इसके बाद देखिए यहाँ पे एम एस वर्ड पे आपको क्या करना है, देखिए नया बनाना जो एम एस वर्ड का अगर मान लीजिए आर फोर की बात करेंगे एम एस वर्ड हो जाएगा, आर फाइव की बात करेंगे तो राइटर कहलाएगा, ठीक है, लिब्रे ऑफिस का राइटर, ठीक है। यहाँ पे बोल रहा है हेडिंग आपको ट्वेंटी पी एक्स का होना चाहिए, पी टी का होना चाहिए, और फॉन्ट एरियल होना चाहिए, बोल्ड होना चाहिए, लेफ्ट अलाइनमेंट नंबरिंग में होना चाहिए। तो देखिए कहाँ पे मिलेगा, जैसे मैं यहाँ पे विंडो प्लस are कर लिया, यहाँ पे लिखूंगा क्या, यहाँ पे मैं लिख दूंगा भाई, बात करें क्वेश्चन फोर की हम, तो एम एस वर्ड प्रॉपर तरीके से हम देखिए यहाँ पे खोल लिए हैं। अब इसके बाद देखिए हमारा काम क्या करना है, यहाँ पे इसका हेडिंग जो रहेगा वो ट्वेंटी पी टी यहाँ पर मीन्स इसकी साइज़ जो यहाँ पे देखिए क्या वो ट्वेंटी रहना चाहिए, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे देखिए इसका फॉन्ट क्या होना चाहिए, एरियल होना चाहिए। तो आप एरियल यहाँ से सर्च कर लेंगे भाई, अगर आपको नहीं मिलता है तो ए वाला बटन दबा के यहाँ पे प्रॉपर तरीके से एरियल जो भी आपको मिलेगा उस एरियल को यहाँ पे आप क्या कर लेंगे, यहाँ से आप सर्च कर लेंगे, ठीक है। देखिए एरियल ये रहा, तो एरियल भी हो गया। अब इसके बाद एरियल बोल्ड है, देखिए तो मैंने केवल एरियल लिया तो एरियल बोल्ड इसके नीचे मिलेगा, ठीक है ना।
ठीक है, अगर यहाँ पे देखिए नहीं फॉन्ट होगा तो यहाँ पे आप पूछ लीजिए क्योंकि इसी में फॉन्ट आपको यहाँ पे मिल जाएगा जहाँ पे आप practical करने जाओगे। तो यहाँ पे देखिए मेरे में इंस्टॉल नहीं तो मैं यहाँ पे एरियल ब्लैक ही ले लेता हूँ जो आपका बोल्ड का काम करता है, ठीक है ना। अच्छा, फिर इसके बाद यहाँ पे देखिए इसका लेफ्ट अलाइनमेंट नंबर होना चाहिए, नंबर में होना चाहिए। देखिए लेफ्ट अलाइनमेंट है यहाँ पे, नंबर वाला फॉर्म मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। अब नंबरिंग देखिए आपका यहाँ पे आ गया ये पूरी तरीके से। अब देखिए यहाँ पे इसके बाद यहाँ पे पैराग्राफ जो हमारा होना चाहिए वो हेडिंग में होना चाहिए और इंडेंट उसका क्या जीरो पॉइंट फाइव। आप कहेंगे इंडेंट कहाँ होता है, तो इंडेंट देखिए आपका यहाँ पे मिल जाएगा भाई। इंडेंट आपका कहाँ मिलेगा, ये है लेफ्ट इंडेंट और राइट इंडेंट, ठीक है ना। अच्छा, एक चीज़ और यहाँ पे समस्या आपको यहाँ पे आप पैराग्राफ में आप यहाँ पे कुछ भी नंबरिंग कर सकते हैं, जैसे ए हो गया, ठीक है ना, यहाँ पे फिर इसके बाद बी लिख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप फटाफट ये आप यहाँ पे प्रोसेसिंग कर दिया। अब इसके बाद यहाँ पे देखिए इसी में दूसरा भी क्वेश्चन यहाँ पे है। दूसरा क्वेश्चन आपको यहाँ पे ये देखने के लिए मिलेगा, पैराग्राफ है यहाँ पे क्या, यहाँ पे देखिए इंडेंट 0.5, तो इंडेंट आप यहाँ पे 0.5 बढ़ा सकते हो, या आप इसके अलावा भी भाई देखो यहाँ पे आपका इंडेंट ये है, लेफ्ट इंडेंट क्या 0.5 पे आपका ऑलरेडी यहाँ पे बाय डिफॉल्ट होता है, तो इसको आप यहाँ पे ले लिए हो, ठीक है। अच्छा, अलाइनमेंट जस्टिफाई, अलाइनमेंट क्या होना चाहिए, जस्टिफाई होना चाहिए, और यहाँ पे क्या ट्वेल्व पी टी के फॉर्म में, रोमन नंबर के फॉर्म में। अब देखिए यहाँ पे फिर से क्या इसका फॉन्ट यहाँ पे चेंज हो रहा है। अब यही चीज़ें आपको यहाँ पे practical करके दिखाना होगा, तो ये सारा क्वेश्चन आप यहाँ पे प्रॉपर तरीके से देख लीजिए, ठीक है। क्वेश्चन किस तरीके से पूछता है, यहाँ से टाइम टाइम्स न्यू क्या ले लेंगे, रोमन ले लेंगे। आपको नहीं मिलेगा तो आप यहाँ पे क्या टी सर्च करेंगे तो आप यहाँ पे टाइम्स न्यू रोमन आ जाएगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से उम्मीद करता हूँ ये सारा चीज़ आप यहाँ पे कर लोगे। अगर आप एम एस वर्ड पढ़े होगे तो आप बहुत अच्छे से कर लोगे, ठीक है। लेफ्ट मार्जिन यहाँ पे, राइट मार्जिन वन, टॉप मार्जिन यहाँ पे, बॉटम, ये सारा दे रहा है। तो यही सेम चीज़ें आपका क्या, अगर मैं लिब्रे ऑफिस में बात करूँ, देखिए लिब्रे ऑफिस में आपको यहाँ पे ओपन करके दिखाता हूँ, तो आप वहाँ पे ये भी प्रॉपर तरीके से देख पाओगे। जैसे देखिए लिब्रे ऑफिस है, ठीक है ना। अब इसमें पूछ क्या रहा है, देखिए यही हेडिंग यहाँ पे साइज वगैरह भी यहाँ से दे सकते हो, ठीक है ना। अब यहाँ पे जो भी पूछ रहा है कैलिब्री, एरियल, जो भी जैसा मान लीजिए जो भी चीज़ पूछेगा भाई यहाँ से आप इसको सर्च कर लेना, ठीक है ना। अलाइनमेंट वगैरह देखिए आपका यहाँ पे बॉर्डरिंग यहाँ पे ये आ गया और साइज़ वगैरह यहाँ से देख सकते हो, ठीक है ना। अच्छा, इसके बाद देखिए यहाँ पे और भी ओपन, अगर आप ये लिब्रे ऑफिस ओपन किए हो और प्रॉपर तरीके से इस पर आप काम भी किए हो तो आपको करने में कोई वर्क या यहाँ पे कोई काम करने में कोई प्रॉब्लम तो नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना। क्योंकि इस पर मैं सारा प्रैक्टिस करा दिया हूँ, अगर आपको नहीं पता होगा तो प्रैक्टिस का वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से जाके आप ज़रूर देख लीजिएगा, जिससे आपको कोई समस्या ना हो इसको प्रैक्टिस करने में। अब देखिए कि फॉर्मेट में आपको बता रहा हूँ किस तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है ना। तो इस बारे में आप बहुत अच्छे से समझ लीजिएगा। जैसे देखिए यहाँ पे पाँचवा क्वेश्चन यहाँ पे आपका ये है, यहाँ पे क्या बोल रहा है, draw the border around the क्या वर्कशीट, वर्कशीट के चारों तरफ यहाँ पे क्या मुझे बॉर्डर बताना है। तब यहाँ पे एक्सेल पे मीन्स एक्सेल में बात करें चाहे तो मैं यहाँ पे किस में बात करूँ भाई, मैं चाहे तो एक्सेल में बात करूँ, ठीक है, चाहे तो कैल्क में बात करूँ, दोनों में से किसी पे भी मैं यहाँ पे काम कर सकता हूँ, ठीक है ना। तो एक्सेल पे ही हमारा हो गया। अब यहाँ पे मुझे अगर बॉर्डर ही बनाना है तो यहाँ पे आपका बॉर्डर बहुत अच्छे से पता होगा, मुझे बॉर्डर देना आना चाहिए, ठीक है। अब जब तक आपको बॉर्डर देना नहीं आएगा ना डियर, तब तक आप यहाँ पे कोई काम ही कर ही नहीं पाओगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपको देखिए बॉर्डर देना आना चाहिए।
तो बॉर्डर के लिए देखिए यहाँ पे ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जा रहा है। अब यहाँ पे जैसा बॉर्डर आपको चाहिए, देखिए यहाँ पे पूरा ऑल चाहिए, आउटलाइन चाहिए, जैसा आपको बॉर्डर चाहिए वैसा बॉर्डर आप यहाँ पे ले सकते हो, ठीक है ना। मैं ऑल बॉर्डर कर दिया, देखिए ऑल बॉर्डर यहाँ पे आ गया, ठीक है। अब ऐसा यही सेम चीज़ अगर मैं यहाँ पे भी बात करूँ, देखिए इसके अलावा भी बहुत ढेर सारे काम हैं यहाँ पे, बॉर्डर के अलावा हो गया, यहाँ पे देखिए फिर से वही साइज़, बस यही चीज़ पूछ रहा है, फॉन्ट साइज़ हो गया, फॉन्ट साइज़ बढ़ाना आता है, ठीक है ना। अब सी को हाइड करना फिर, ठीक है ना, इसलिए फिफ्टीन करेक्टर, अभी देखिए यही क्वेश्चन फिर से रिपीट हुआ था, ठीक है ना। फिर इसके बाद यहाँ पे देखिए create the document of Word, जिसका यहाँ पे क्या मिनिमम और मैक्सिमम, ये आपका क्या फॉन्ट की साइज़ बोल रहा है, ठीक है। मार्जिन जो आपका रहेगा वो देना है। अब बुलेट भी मतलब बुलेट नंबरिंग देना है, एड्रेस बेस ये आपको क्या वहाँ पे बनाना है, मतलब क्या टेबल बनाना है, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पे पिक्चर एक इंसर्ट करा लीजिए कोई इमेज एनिमल वगैरह का, ठीक है। हेडर वगैरह भी आप यहाँ पे क्या हेडर फुटर आपको बहुत अच्छे से पता है, तो हेडर फुटर कहाँ पे है ये भी देखिए मैं आपको यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ। तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा, ये देखिए ये आपका मैं एम एस वर्ड तो ओपन कर लिया, यहाँ से देखिए आपका ये टॉप जो रहेगा ये हेडर कहलाएगा, बॉटम जो रहेगा क्या फुटर कहलाएगा, सिंपल सी चीज़ है। लेकिन अगर यही मैं आपके राइटर में बात करूँ तो यहाँ भी आपका क्या टॉप पे जो रहेगा वो हेडर कहलाएगा, देखिए टॉप का आपका क्या हेडर कहलाएगा, बॉटम में जो रहेगा उसको बोलेंगे फुटर बोलेंगे, ठीक है। तो यहाँ से भी आप नाम वगैरह इंसर्ट करा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे क्या देखिए नेम एंड डेट भी आप यहाँ पे इंसर्ट करा सकते हो, जैसा भी आपको यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगा, ठीक है। अच्छा फिर इसके बाद यहाँ पे फुटर में देखिए यहाँ पे क्या, यहाँ पे कोई और दूसरा यहाँ पे यूज़ करना चाहो, जो भी फुटर में आप यूज़ करना चाहो अपने अकॉर्डिंग आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, ठीक है ना। अच्छा एक चीज़ और देखिए यहाँ पे इमेजिन यहाँ पे देखिए कि आपका क्या कमांड डॉस से पूछ दिया है, अब डॉस से पूछ दिया तो ये भी डॉस से आपको एक कमांड या ऐसा क्वेश्चन आना चाहिए, ठीक है ना। आप यहाँ पे क्या करेंगे डिस्प्ले ऑल फाइल, यहाँ पे क्या क्या यहाँ पे देखिए सिविक्स के नाम से आप यहाँ पे क्या बना रहे हो, डिक्शनरी क्या डायरेक्टरी बनाओगे, ठीक है। डायरेक्टरी कैसे बनेगा अब यहाँ पे ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है ना। आपको डिलीट भी करना है। अब यहाँ पे डिस्प्ले कराना है ऑल फाइल को, टेक्स्ट फाइल को अगर जो बनाते हो, अब कॉपी करना एक फाइल को यहाँ पे एक डायरेक्टरी को दूसरे डायरेक्टरी में, तो आपको यहाँ पे भी बहुत अच्छे से आना चाहिए। तो आपको ये पता होना चाहिए कैसे रन कराते हैं। विंडो प्लस आल आर करेंगे तो यहाँ पे आपका क्या सी एम डी कमांड कुछ ऐसा रहेगा, इसी में आप लिख देंगे सी एम डी, तो सी एम डी आपका ओपन हो जाएगा। सी एम डी आप देखिए यहाँ पे आपका प्रॉपर तरीके से आ जाएगा। इसके बाद जो आपका पूछेगा, मान लीजिए अगर डेस्कटॉप पे जाना है तो आपको पता होगा सी डी से आप डेस्कटॉप पे जाएंगे, C D D E S K T O P desktop, ठीक है। तो डेस्कटॉप पे आप चले जाएंगे, आपका फोल्डर यहाँ पे बन जाएगा। अब यहाँ पे फोल्डर मीन्स अब यहाँ पे डेस्कटॉप पे जो भी चीज़ बनाएंगे फोल्डर वगैरह डेस्कटॉप पे बनेगा, तो एम डी का इस्तेमाल करके फोल्डर का नाम देंगे। तो देखिए पहले मुझे यहाँ पे बनाना क्या है, पहले ये मैं समझ लेता हूँ, ठीक है। थोड़ा सा मैं इसको अप करता हूँ, यहाँ पे देखिए कि डिस्प्ले ऑल फाइल ऑफ यहाँ पे सिविक्स वगैरह में आपको क्या यहाँ पे बनाना है। मीन्स अब यहाँ पे क्या करेंगे, पहले यहाँ पे क्या करना है, देखिए पूरा क्वेश्चन पढ़िए, imagine you all in the other directory, ठीक है ना। अब from this location give the DOS command for the following, ठीक है, display all the file of civics directory, मतलब सारा फाइल कहाँ पे सिविक्स वगैरह में आपका क्या यहाँ पे। तो पहले तो आप यहाँ पे फोल्डर बनाना सीखिए भाई, तब तो आप कुछ काम कर पाएंगे ना। तो एमडी की मदद से आप पहले फोल्डर बनाएंगे, एमडी मीन्स मेक डायरेक्टरी। अब मान लीजिए मैं यहाँ पे कोई एक यहाँ पे क्या अदर फाइल बनाना, मीन्स अदर के नाम से ही मैं क्या बनाना चाहता हूँ, एक फोल्डर। तो इंटर करेंगे तो हमारा फोल्डर बन के तैयार हो जाएगा। कहाँ पर बनेगा देखिए, ये भी मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो देखिए विंडो प्लस ई में करके यहाँ पे आपको डिस्प्ले का पूरा जो हमारा डिस्प्ले पे है, यहाँ पे देखिए अदर के नाम से एक फोल्डर बना होगा जो अभी मैंने बनाया है। ये देखिए अदर के नाम से यहाँ पे फोल्डर बन गया है, ठीक है ना। अच्छा, फिर इसके अंदर मुझे अगर मैं जाना चाहता हूँ तो यहाँ पे मैं कमांड यूज़ करूँगा सी डी का, सी डी अदर। देखिए सी डी के अंदर हम यहाँ पे आ गए। अब आपको पता होना चाहिए कि अगर मुझे इसके अंदर फाइल बनाना तो मैं कॉपी कॉन का यूज़ करूँगा, कॉपी कॉन का, ठीक है ना। कॉपी कॉन, आप कोई फाइल का नाम जिससे भी नाम है पूछा, मान लीजिए मैं यहाँ पे एक फाइल का नाम क्या दिया हूँ, मान लीजिए सिविक्स के नाम से मैं बनाना चाहता हूँ, ठीक है ना। तो C I V I C S, ठीक है, सी एस मैंने इंटर कर दिया। देखिए फाइल हमारा बन गया। अब इसमें मैं कुछ भी लिखना चाहता हूँ, hi welcome to the to the, ठीक है ना, o level. अब मैं इंटर किया तो हमारा फाइल में लिखा गया पूरा, फटाफट लिखा ही रहा है। सेव करने के लिए कंट्रोल जेड मैं इस्तेमाल करूँगा, इंटर कर दूंगा, देखिए वन फाइल हमारा कॉपी हो गया। देखना है कैसे देखेंगे भाई हम, यहाँ पे देखिए विंडो प्लस ई जो मैंने बताया अभी, देखिए डेस्कटॉप पे, और डेस्कटॉप पे अदर के नाम से देखिए मैंने फोल्डर बनाया है, ये देखिए अदर नाम से, ये देखिए सिविक्स के नाम से आ गया। क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए आपका क्या नोटपैड से खोलेंगे ना तो ये खुल जाएगा। देखिए जो मैं लिखा हूँ वही चीज़ है, ये हमारा कमांड की मदद से हम कर रहे हैं काम, ठीक है ना। तो ये भी तो आपको आना चाहिए ना। तो यहाँ पे देखिए डिलीट करना, डिलीट के लिए आप क्या, अगर यहाँ पे फ्रॉम the क्या, अगर कोई फोल्डर को डिलीट करना, मान लीजिए फिजिक्स के नाम से आप कोई एक फोल्डर पहले बना लीजिए, ठीक है। कैसे बनाएंगे देखिए इसी में मैं बनाता हूँ, ठीक है ना। मैं यहाँ पे बनाना चाहता हूँ फिजिक्स के नाम से एक फोल्डर, तो मैं ऐसा करूँगा क्या, एम डी फिजिक्स, ठीक है ना, फिजिक्स, ठीक है ना। देखिए स्पेलिंग मिस्टेक हो गया, P H Y C S, ठीक है ना। अच्छा ये बन गया हमारा फिजिक्स के नाम से, देखिए बन गया। अब इसी को मुझे क्या अगर डिलीट करना तो क्या यहाँ पे मैं यहाँ पे आर डी करूँगा, ठीक है, आर डी फिजिक्स। तो ये हमारा देखिए फिजिक्स बना भी आर डी कमांड से आपका डिलीट हो जाएगा, ठीक है ना। अब देखिए अगर फिजिक्स के अंदर मैं सी डी जाना चाहूँ तो नहीं जाएगा, क्यों, एरर बताएगा, ठीक है ना।
देखिए एरर बताया क्योंकि हमारा वो फाइल तो वो फोल्डर तो है ही नहीं ना हमारा, इस वजह से आप ऐसा कमांड पे प्रॉपर तरीके से आपको काम करना होगा। देखिए कोई फाइल बनाना है तो आपको क्या डॉट टी एक्स टी भी लगा के आप उसका क्या यूज़ कर सकते हो। नया फाइल बनाने के लिए आप डॉट टी एक्स टी वगैरह लगाओगे, लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट आपका डॉट टी एक्स टी का ही होता है, ठीक है ना। अच्छा, फिर इसके बाद कॉपी करने के लिए कॉपी कमांड का हम यूज़ करेंगे। कॉपी अगर मुझे करना है एक जगह से दूसरी जगह, तो मैं कॉपी कमांड का इस्तेमाल करूँगा। तो कुछ ऐसे ही काम आप इसमें देखिए करेंगे, ठीक ना। अच्छा, फिर ये देखिए आपका डेटाबेस पे भी आप ये बनाना है प्रॉपर तरीके से। आप एक्सेस अगर पढ़े होंगे तो ऐसा बना सकते हैं। फिर इसके बाद यहाँ पे देखिए एक्सेल पे ये आपको क्रिएट करना है रोल नंबर, तो आपको बहुत अच्छे से पता है कि यहाँ पे क्या रोल नंबर वगैरह बनाना आना चाहिए। ये आप बनाए, बनाना मैं बताया भी हूँ अपने क्लासेस में, प्रॉपर तरीके से मैं अपने क्लासेस में बताया भी हूँ किस तरीके से कैसे बनाया जाता है। मेल मर्जिंग का प्रोसेस मैं आपको बताया हूँ कैसे बनाया जाता है, ठीक है ना, जिसके माध्यम से आप ये अलग-अलग सीट आप यहाँ से तैयार करेंगे। तो एम वन में आपका ऐसे ही क्वेश्चन यहाँ पे पूछेगा जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। एम वन, आर फोर या आर फाइव में अगर आर फाइव रहेगा तो ये राइटर से पूछेगा और यहाँ पे आर फोर रहेगा तो एम एस वर्ड पे जाएगा, मीन्स ऑफिस पैकेज पे, लेकिन रहता वही चीज़ है। देखिए डियर, इसमें आपको कुछ अलग अलग चेंजिंग करने की बात नहीं है, ठीक है ना। तो एम वन में आप प्रॉपर तरीके से पढ़ लीजिएगा। इसके बाद का जो मैं वीडियो लेके आऊँगा उसमें मैं एम टू के बारे में practical और क्वेश्चन के साथ मैं आपको यहाँ पे डिस्क्राइब करूँगा। अगर आप चाहते हो ये एम वन का जो इतने जितना भी मैंने क्वेश्चन कराया है वो आप प्रॉपर तरीके से अगर पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हो, वहाँ से आप इसका पूरा पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट, इसका कोई चार्जेस नहीं रहेगा, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।